बूर्णिंग फॉर्थियर्ज अपनी फिफ्ट सेंपलिंग के अंदर इंट्रोड्री पार्ट अपना गंप्लिट हो जुगा था आज हम जो शूरू करना जा रहे हैं वो अपने टाइपस अप्लिंग टेखनिक है sampling technique जो है वो दो तरग होती है आपकी screen के सामेश हो रही है जैसे कि probability sampling और दूसरी होती है non-probability sampling probability sampling को आप random sampling के नाम से भी जान सकते हैं और जो non-probability sampling है जिसको आप non-random sampling के नाम से जानते हैं जैसे कि probable sampling की बात की जाती है total पांच भागों में इसको divide किया गया है पहला है Simple Random Sampling, दूसरा है Stratified Random Sampling, तीसरा है Cluster Multi-Staged Sampling, चोता है Systematic Random Sampling और पाँच वर आक्रे जिसको मने कहता है Sequential Sampling, Stratified Random Sampling को फिर सेदो भागों बाटा गया, जो किया Proportionate Sampling और दूसरा है Disproportionate Sampling के नाम से जाना जाता है दूसरा जो होता Non-Probable Sampling या फिर Non-Random Sampling जो होता जिसके अंदर चार टाइप से, Convenient Sampling, Snowball Sampling, Quotas Sampling और Purpoursive Sampling तो सबसे पहला टाइप जो है वो Probable Sampling की बात करते हैं, अपने Probability Sampling और Random Sampling की बात की जाए तो सबसे पहला हम शुरू करना जाते हैं कि Probability Sampling के अंदर अगर बात करते हैं, इसको हम Random Sampling के नाम से भी जानते हैं, Chance Sampling के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसके अंदर जितने भी आइटम है, Population के अंदर, सबको समान मोका मिलता है, Select होने के लिए इसके अंदर कहा गया है कि in this design, every item has an equal chance to inclusions in the sample, तो इसके अंदर आपन बात करते हैं, तो सबसे पहला जो टाइप आता हुए Simple Probability Sampling के अंदर आता है, Simple Probability Sampling के अगर बात की जाए, तो इसके अंदर Simple सा छोटा प्लान है, जहाँ पर छोटे Samples होते हैं, जिसके अंदर हम एक Sleep के ऊपर कुछ लोगों क के नाम लिख देते हैं, उस सब लोगों के नाम लिखने के बाद में उसको छोटी सी कटोरी या फिर बावल या फिर किसी कंटेनर के अंदर रखते हैं, जैसिके 100 लोग का नाम लिखा और 10 लोग सलेक करने हैं, तो 100 के नाम लिख करके उस कंटेनर के अंदर रख दी जाते है और फिर one by one एक एक स्लीव को उठाया जाता है और उस लिप के अंदर जब तक कि हमें दस संख्या प्राप्त नहीं होती दस नाम उठाया जाते हैं और उस तरीके से नामों को उठाना दस तरह की सेंपल साइस को सलेक करना कहलाता है जिसको हम सिंपल प्रोबिबिलिटी सेंपल के नम से जानते हैं बचपन में अपने हैड और उसके बाद बहुत सारी चीजे देखिए जैसे कि अपने बात करते हैं कि पत्थर के ऊपर थूख रहें के और एक तरफ ड्राय और एक तरफ गीला है तो उसको हम हवा में उचाल दो और जो भी गीला है तो मेरी बैटिंग आ चालना यसे बहुत सारी मैथड़ा जिसकी मदद सेंपल प्रोब्लीटी सेंपलिंग कर सकते हैं एड्वांटेज अप सिंपल प्रोब्लीटी सेंपलिंग क्या है तो यह कम समय लाती है कम नॉलजच चीए और फटाफट हो सकता है इसमें कोई एर नहीं होता है इसली अनलाइ जिसकी मम नॉलच ऑफ पोड़िशन पर पता नहीं चलता है जो अपने चित्ती में सलेक्ट हो गया है पर्ची के अंदर सलेक्ट हो सकता हुशक ता उसके अंदर उत्रा नॉलच हो या नहीं हो दूसा जो टाइप है वो है Stratified Random Sampling Technique के नाम से जाना जाता है If a population from which a sample is to be drawn does not constitute the homogeneous group Stratified Sampling Technique is used कि भी एक जिस लोग नहीं होता गरी किसी group के अंदर तो उसके लिए हमें Stratified Random Sampling का टेखनीक का करना सब्डूर यह जैसे की कोई cricket team को select करना है PSP से select करना है तो PSP से select करने के लिए भी किसी भी 11 बच्चों के नाम लिखने तो कोई भी अपने अपने नाम दे दे उन नाम लिखने के बाद में परची बना थे परची बना अब बाद में slip को एक एक करके उठा थे total on 11 नम collect कर सकते है पर अगर एक ही बेच के बच्चे हो तो simple sampling काम में आती है पर PSP भी फिस्ट इर में से कितने जाएंगे second year में से कितने जाने जाएंगे third year में से कितने जाएंगे fourth year में से कितने जाएंगे ऐसे करके अगर कोई team select करना ही तो अपने को stratified random sampling का use किया जाना चीए जैसे कि first year के अंदर कौन-कौन से अच्छे पलाएंगे second year के अंदर कौन-कौन से अच्छे पलाएंगे third year के अंदर कौन-कौन से अच्छे पलाएंगे fourth year के अंदर कौन-कौन से अच्छे पलाएंगे जाते हैं उसके बाद में एक को अलेक करते हैं उसके बाद उसके अंदर हम सको select करते हैं select करने के दो तरीकिया हो सकते हैं कि हर चारों बैच में से तीन-टीन-टीन होगे तो 12 खिलाडी हो गए यह कहला था प्रोपोर्शनेट अनुपात के रूप में किसी भी क्लास से सेंपल को सलेक्ट करना और दूसरा होता बीना अनुपात के अगर फॉर्ट एर के बच्चे अच्छे है तो उसमें से पाथ सेपल ले लिए थरी एरिक में से फिर तीन ले लिए आड हुए सेकंड यर में से कोई द सेंपल में कि इक तीन लग लग nursing college से है जाहां से सेंपल सेलेक्रना है तो तीन राज्यो की जो population उसके अदर एक में सो दो सो और तीन सो तीन सो तीन लग लग सेंप्लन Надडल को सेलीक आप कर सकते तो फिर अगली एखर बात करते हैं क्लस्टर मुलेटेज सेंप्लिंग की सम्लिस द बतकुर में सब्सक्राइब सेज एल्या इसंप्लिग के नम से जानते हैं सो अलग-अलग nursing college वाले principles को continue education के लिए सलेक्ट किया जाता है पूर इंडिया में से तो उन सो लोगों को select करना है तो cluster sampling के अंदर जो बंदना है रहता research उसको सभी इंडिया के अंदर जितने भी राज हैं वाहां कितनी nursing colleges है कितने nursing principles सब के बारे मोला होना जरूरी है फिर वह क्या करते हैं उसको सब केटेगराइज करते हैं डिवाइड करते हैं क्लस्टर करते हैं तो इस तरह की sampling को cluster multi-stage sampling के नाम से जानते हैं इसके advantages यह है कि इसके अंदर time बचता है समय पेसा बचता है arrangement जो होता है वो small number की sampling unit से होता है डी-sample जैसे यह है कि large sampling error होने के chances ज्यादा रहते हैं सही तरीके से static का यूज गरितिया आपको का यूज नीवा तो भी data size अरीके से सेलेक्ट नहीं होता है systematic sampling जो की जो था टाइब जिसके अंदर बताएगा कि कितने सेंपल है जैसे कि 50 या 500 लोगों की population है उसमें को 50 सेंपल लेने तो कैसे करेंगा हम की जो list of total population की भी total 500 लोगे 50 सेंपल सेलेक्ट करने तो 500 में 50 का भाग देंगे तो 10 आएगा यह 10 जो है वो कै है जिसको हम sampling interval के नाम से जानते है जैसी example लेगी सबसे पहले x मतलब एक संख्य है मानो 10 एक है 1 प्लस कै की value थी 10 तो 11 हुआ फिर अपन बात करते है एक प्लस दो के 20 मतले 21 तो 11 21 एक तरीके संख्यां बढ़ जाएगे टोटल 500 में 150 सेंपल अपने पाद सेलेक्ट हो जाएंगे easy है economical है time saving है result अच्छा रहता है decent है जिसके बात करें तो कोई बाया होते है वो pollution के random नहीं होती आफ्टर दे फर्स सेंप्लिंग अलिमेडिटी चूजन की एक बार पहला सेलेक्ट हो जाता है की यह आएगा उसके बाद आपने आप सब को पता दे जाएंगे सेंप्लिंग के नाम से जानते हैं उम्मीद करता हूँ सेंप्लिंग टेक्निक के अंदर सबसे पहले टेक्निक probability सेंप्लिंग टेक्निक या रंडम सेंप्लिंग टेक्निक आपको इजली समझ भाएगी एक बार उसको और अच्छा से समझने के लिए notes को एक बार देखें correlate करें फिर भी कोई doubt हो तो concern करें THANK YOU